नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, ठीक होंगे। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं BSTC की सेकंड लिस्ट की रिकाउंसलिंग के बारे में। दोस्तों, काफ़ी दिन हो गए हैं जिसके बाद अभी तक सेकंड लिस्ट के बारे में कोई महत्वपूर्ण अपडेट नहीं आया है। दोस्तों, विभाग बहुत ही गंभीर रूप से इस बात को नहीं ले रहा है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BSTC recounselling के बारे में बात करना चाहते हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखते रहना, यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। जैसा कि आपको पता है, आज से लगभग साढ़े तीन चार महीने पहले आपकी BSTC की फर्स्ट लिस्ट जारी कर दी गई थी। उसके बाद में अभी तक सेकंड लिस्ट को जारी करने का कोई महत्वपूर्ण अपडेट हमारे पास नहीं आया है। दोस्तों, इसके पीछे कई कारण है, जैसे कई कॉलेजें जो 2020 में विभाग द्वारा हटा दी गई थी, उनको जोड़ना एक प्रमुख कारण हो सकता है। दोस्तों, और जिन नए कॉलेजों को ऐड किया गया है उनकी प्रोफाइल अभी तक पूर्ण रूप से कंप्लीट नहीं हो पाई थी, जिसकी वजह से आपकी सेकंड लिस्ट में देरी की जा रही है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हमारी मेन वेबसाइट पर एक काफ़ी दिन से अपडेट आया हुआ है कि प्री डीएलएड की परीक्षा 2021 से प्रवेश हेतु काउंसलिंग का कैलेंडर जारी किया जाना प्रस्तावित है। तो दोस्तों, अभी तक इसमें जो पुराना अपडेट है वही चल रहा है और लगता है आपके फरवरी के फर्स्ट वीक में नया कैलेंडर जारी कर दिया जाएगा और आपकी रिकाउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों, जिनके भी 300 प्लस नंबर है वो अवश्य काउंसलिंग कराएं, हो ना हो उनको कॉलेज 99% मिलने के चांस बन सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे ही काउंसलिंग स्टार्ट होती है आपको काउंसलिंग करवा लेनी है। आप बिल्कुल भी ना चूके काउंसलिंग के प्रति सजग रहें और अपनी काउंसलिंग ज़रूर करवाएं। हो सकता है आपको कॉलेज आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, अब बात रही अपवर्ड मूवमेंट के रिजल्ट की, तो जैसे ही काउंसलिंग की प्रक्रिया कंप्लीट हो जाती है और आपकी सेकंड लिस्ट जारी होने से पहले आपकी जो अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। दोस्तों, कई स्टूडेंटों के कमेंट आ रहे थे कि सर बहुत से स्टूडेंटों के कमेंट आ रहे थे कि सर हमें कॉलेज से फ़ोन आ रहा है कि कॉलेज की किट जल्दी से जल्दी लो। तो दोस्तों, मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि जब तक जिन्होंने अपवर्ड मूवमेंट का फॉर्म फिल किया था उनका अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट नहीं आ जाता, तब तक किसी भी प्रकार की कोई किट नहीं लेनी है, क्योंकि जब आपका अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट आएगा तो आपको दूसरी कॉलेज में जाना पड़ेगा। इसलिए आपकी वो जो फर्स्ट कॉलेज में आप किट लेते हो वो आपकी कोई काम की नहीं रहेगी, क्योंकि आपका कॉलेज जिस आपका एडमिशन जिस कॉलेज में आता है उसी की आपको किट लेनी पड़ती है। तो कृपया करके आप किसी भी प्रकार की किट ना लें। और यदि कॉलेज वाले आपके ऊपर दबाव डालते हैं कि आपका एडमिशन रद्द कर दिया जाएगा, तो ऐसा किसी भी कॉलेज के पास यह कोई प्रावधान नहीं है कि वह आपका एडमिशन रद्द कर दे। एडमिशन रद्द केवल आपके विभाग के द्वारा ही किया जा सकता है और जब तक विभाग की तरफ से कोई आपके पास नोटिफिकेशन नहीं आ जाता तब तक आपका एडमिशन रद्द नहीं हो सकता। तो दोस्तों तो दोस्तों ये थी आज की हमारी इस वीडियो की जानकारी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और हमारी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बने ताकि पढ़ाई से संबंधित सभी प्रकार की अपडेट आपको मिलती रहें। दोस्तों, मैं आपको एक महत्वपूर्ण बात बता देता हूं कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Teligram का लिंक डाल दिया गया है, तो हमारे Teligram चैनल को ज्वाइन कर ले। और अगर आपको किसी भी प्रकार का पर्सनल या कोई भी क्वेश्चन सवाल पूछना है तो आप Teligram पर पूछ सकते हैं। दोस्तों, हमारा एक और YouTube channel study with Jaisingh आपके लिए BSTC और पीटीईटी तथा सभी प्रकार के रिजल्ट, भर्ती वगैरह की जानकारी देता रहता है। तो अगर आपको उनकी वीडियो देखनी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चैनल की लिंक मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लेकिन आपको इसी प्रकार सपोर्ट बनाए रखना है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। और लास्ट में भी मैं यही कहना चाहता हूँ, यदि किसी प्रकार का कोई भी सवाल पूछना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Teligram चैनल की लिंक दे दी जाएगी, तो आप Teligram चैनल को ज्वाइन करें और किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण क्वेश्चन या पर्सनल क्वेश्चन भी आप पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों एक और अगली वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।